नमस्कार, मैं हूं सान्या राज पांडे और आप देख रहे हैं bihar samvaddata. तेजस्वी यादव ने मीडिया बंधुओं से बातचीत कर बताया कि महागठबंधन में सीट शेयरिंग कब होने वाली है, क्या डेट है, इसके बारे में बताया है। और साथ ही आपको बता दें कि तेजस्वी यादव ने बीजेपी और एनडीए गठबंधन पर हमला बोला है। पहले आप ये सुनिए कि ये क्या कुछ कह रहे हैं।
दिनों में सारी चीजें तय हो जाएंगी, अंतिम चरण में है, है ना। एक आध सीट को लेकर के बातें हैं, लेकिन उसमें कोई दिक्कत नहीं, दो चार दिन में सॉर्ट आउट हो जाएगा। अब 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 देखिए देखिए इस पे हमको कोई टिप्पा टिप्पणी करना है नहीं, है ना। कौन क्या किया नहीं किया क्या किया, असल मुद्दा जो है जनता दल यूनाइटेड को और भाजपा की सरकार को ये बताना है कि ये पेपर लीक कैसे हुआ और क्या कारण है कि भाजपा के आते ही ये पेपर लीक जो है शुरू हो जाती है। इसका दोषी कौन है? जो लोग युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, ये आखिर ये लोग कौन है? क्या इन पे कार्रवाई होगी, नहीं होगी, किसकी गलती है, इस पे तो कोई चर्चा नहीं कर रहा। तो ये तो बताना चाहिए कि इतना मेहनत से हम लोगों ने पद जो है वो सृजन किया, हम लोगों ने नौकरियां दी, आगे ये सुनने में आ रहा कि स्वास्थ्य विभाग की भी जो नौकरियां वो रद्द कर देंगे। क्यों कर रहे हैं ये लोग? जब सारा काम हो रहा था, देश में इतिहास रचा जा रहा था, तो उस काम को लेकर के हम तो यही चाहते हैं। और मामला अगर पूछा जाए, patna में बिल्डर पर गोली चल जाती है, हत्या हो जाती है, नालंदा में पत्रकार पे गोली चल जाती है, लगातार अपराध के जो घटनाएं बढ़ रही हैं, कौन सा नेता जो है भाजपा का या जेडीयू का, अब लॉ एंड ऑर्डर का सवाल क्यों नहीं उठा रहे लोग? ये कहाँ गया? कैसे पत्रकारों पे? हम तो आप लोगों से भी कहना चाहते हैं, आप ही लोगों के भाई पर हमला हुआ है, गोली चली है, विश्वकर्मा नाम है उनका। अगर ये हमारे शासनकाल में हुआ था तो क्या हो गया होता अब तक? ये भाजपा के लोग, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आकर के चिल्ला चिल्ला के गला फाड़ करके कहते हैं कि जंगल राज है, अब किसका राज है? जो फिरका परस्त और मौका परस्त, उनके खिलाफ हमारी लड़ाई है भाई।
तो आपने सुना कि तेजस्वी यादव क्या कुछ कह रहे हैं, किस तरीके से ये निशाना साध रहे हैं बीजेपी और एनडीए गठबंधन पे। कह रहे हैं कि जब हमारी सरकार थी तो लोग कहते थे कि जंगल राज है, लेकिन अब क्या दिन दहाड़े पत्रकारों को गोली मार दी जाती है नालंदा में, डाक बंगलों पे इसी तरीके से दिन दहाड़े एक व्यवसायी को गोली मार दी जाती है, वहीं एम एल सी आवास के बगल में एक युवक की हत्या कर दी जाती है। तो ये जंगल राज नहीं तो क्या है। जब हमारा सरकार था तो जंगल राज था और हम हम पे सवाल किया जा रहा था, लेकिन वहीं उन्होंने कहा है कि बीजेपी और एनडीए गठबंधन जो है वो मौका परस्त है, वो कोई मौका नहीं छोड़ती है और कभी भी इस तरीके का अगर घटना होता है तो हम पर निशाना साध दिया जाता है। लेकिन इस बार तो इन्हीं के सरकार के साथ ऐसा हो रहा है। वहीं इनके सरकार बनते ही पेपर लीक हो जाता है। B P S C T R E three का पेपर लीक हो गया था चौदह मार्च को, इसको लेकर भी उन्होंने कहा है कहा है कि नरेंद्र मोदी हमेशा कहते हैं कि हम अपराधियों के खिलाफ हैं, लेकिन ये क्या, इनके सरकार के साथ, इनके सरकार बनने पर पेपर लीक हो जाता है और इस तरीके से जो स्टूडेंट्स हैं वो पेपर में चोरी करके लिखते हैं। तो क्या ये जंगल राज नहीं तो और क्या है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए bihar samvaddata.